मैं कोलकाता शहर के एक मॉलने में नया नया ही रहने आये था शुरुवात में तो थोड़ा अलग थलग सा रहता था नया शहर नई जगा होने से इंसान थोड़ा सा हिचकिचा सा रहता है डर लगा रहता है कि कई वो कुछ आसा अटपटा ना कर दे कि लोग उसे पहचान ले अरे तू तो हमारे आगा ही नहीं पर जब भी किसी मस्ती कर रहे हो ग्रूप को देखता तो यहां कोई दोस ना होने के विज़े से थोड़ा सा अदास हो जाता खुद कोई समझाने के लिए कह देता यह भी कोई मस्ती है वला बेटा अगर वो हमारे दिल्ली वाले लॉंडो का ग्रूप होता ना तो महीं टिकते भी ने मैं कॉलकाता एक जॉब के सिलसली में आया था कॉलेज की प्लेस्मेंट कंपनी ने मुझे अपने घर से लग कर दिया किती बुरी होती है इन प्लेस्मेंट कंपनी आते आते बाओजी ने भी कह दिया था कि जहां नौकरी लगी है वह अच्छे से काम करना और सबसे पहले बॉस को बटाना और तुम हमारे खांदान के पहले ऐसे लड़के हो जो शहर से बार नौकरी के लिए जा रहे हो नहीं तो सभी ने अपनी खांदानी पर्चोन की दुकान पर काम किया है और अब वहां जा रहे हो तो वहां सिमेंट की तरह पैर जमा लेना नहीं तो मैं अपनी खांदानी पर्चोन की दुकान पर बेठातु लगा 500 समालना दो हो वह ? मैं बयुत के रहा ठार छांट के मेरा मन नहीं है बहां जाने के और नहीं आए आपके वह झाना चलदे कर पर हण चाहने होती थी तो बाओ जी मुझे बागे पैरेंट्स की तरह गुमाने लेके जाने के वज़ाए इस परचून की दुकान में बिटा दे थे और जब मम्मी कहती ही कि चलो कुछ दिन मैंने पापा की दुकान में घुसना तक रही है कुछ ऐसा बनना है कि पापा खुद ही कहें कि यहां क्या करेगा जो मन मैं वो कर जब बार वी तो जट से पापा को बोल दिया कि मैं इंजीनिरिंग करना चालता हूं पापा कुछ बोल तो अससे पहले मम्मी बोल पड़ी मैं पताना चालता है मैंने इंजीनिरिंग इंजीनिर रगर बनना था बलकि मुझे अपने पापा की दुकान से दूर रहना था जहां आटा दाल चावल ना अब अब अच्पन में ठीक था तो इंजीनिरिंट के टॉप स्ट्रेंट्स मानने लगा तब सोचा कि चलो अप पाइराख और मजबूरी में कॉलकाता जाने का मन बनाया हूं क्योंकि अगर बाओ जी से कह देता कि नहीं है मन जाने का तो बाओ जी तुरंट पकड़ ले था बिंदुपन के लिए जब घर से कॉलकाता के लिए निकलता था तो बाओ जी फिर से बोले कि वहां जा रहे हो तो पहर जमाल है ना बाओ जी की बात को ठाल नहीं सकता था और अपने मन की बात बता नहीं सकता था तो कॉलकाता चला एक दिन सुबह के वग जब आफिस के लिए निकला तो मेरी नजर एक लड़की पर पड़े क्या लड़की थी वो सांबरी सी मुस्कुराता हुआ चेहर ऐसी जैसे कोई अपसरास ही उतराई हो और वो उसका पीला सूट है ऐसा लग रहा था जैसे मुझे अपने हिंदी बॉलीविट फिलम वाला वन सेड़ेट प्यार हो गया है मैं उसको देखी रहा था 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 भी मेरी आफिस को कैवल आ गया मन तो कर रहा था कह दूँ कि वैस कोई अंसर ने दिया मन में प्लान बनाए कि स्पेली सूट वाली को कैसे इंटूड़ा जा सकता है अब मैंने सोचा कि जब सुबह कैप के लिए आओंगा तो आदा घंटा पहले हो जाओंगा क्या पता हो मिल जाए मुझे तो पता चली गया था कि वो भी किसी ऑफिस में काम करती है क्योंकि जहां मेरी कैप आती है और कोल का था कि अलीपूर का वोच और आहां फेमस ही इसलिए क्योंकि वहां सभी ऑफिस की कैप इकटा होती है अगले दिन में कैप वाली जगह पर आदा गंटा पहले ही पहुँआ है और उसे ढोड़ने लगा कि या अधिक जाए त अधिक जाए और मैं वही डीडील जे के शारुक के तरह डायलोग मार देता है ऐसी कोई मिली नहीं है जैसे देख कर दिल की हर अर्जू सारे का सारे रंग जिन्दा हो जाए अब यह ऐसा हुआ नहीं है जैसे कोई अंदेख आन जाना चेरा बादलों से पकार रहा है बताने नहीं वादल कब भटेंगे रोपकारने वाली सामने आएगी है अपने ख्यालों में खो गया चेरे पर आदे फिट की मिसका मेरा ध्यान तब तोटा जब कैप आले ना कि मुझे हान लिया सच में वनसाइड लव हो गया था मुझे अगले कुछ दूनों तक यूं है सिलसला मैं कैप बाली जगह पर रोज आदा घंटा महां पहले पहुंच जाता और पीला पीला करता हूँ से ढूटने की कोशिश करता है लेकिन वह दिखती ही नहीं और रहो जुदास हो जाता है यार बगवान कहा है वो एक तो बगवान को भी खोज जाला है या बगवान मतलब प चाई करूँगा जाके और वैसे भी बॉस को पीपीटी बना कर देनी है तू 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 ला जा तो काहती टेंचन लेता है रहे चेरा अगने खा और रही बात मोड की तो चाई मत पियो लेकिन चल ले अगले ही कुछ पल में ऑफिस के नीचे चाई वाले रामुदटी स् अपने कुछ ऑफिस का लिक के साथ मन में तुरंट फुल प्लान बनाए कि चल उससे बात करते हूं यह सरसे बात के शुरुआत करेंगे क्या मैं बोल दू कि तुम मुझे पसंद हो या मुझे तुमसे दोस्य करनी है नहीं यार अगर उसने को जवाब नहीं दिया तो मैं त देखा जाएगा तभी वो अपने ऑफिस में चली गई वो मेरे ऑफिस के सामने वाले बिल्डिंग के ग्राउंड फ्लो वाले बैंक में थी उस बैंक में जिसमें मेरे अकाउंट तो था लेकिन इस मुए डिश्टल इंडिया के चलते में सारी ट्रांजेक्शन ऑनलाइन कर लेता था और कभी जरुद पड़ती तो आफिस ही बैंक के इंपलाई को बला लेता आज जो मैंने उसे देखा कि वो यहां काम करती है तो मन में खुशी सी हो गई ऐसे जैसे कि वो मुझे मिल गई हो ऐसे जैसे कि मेरा सर उसकी गोत में हो और मेरे बाल से ला रही हो ऐसे जैसे कि आसमान में बचली खड़क चाने पर उसने मेरा हाग जोर से भेश लिया हो मैं आगे बढ़ा उसके तरफ भी ना कुछ सोचे भी ना कुछ जाने फिल्मों में देखा था कि अगर आप किसी चीट को शिद्द से चाहो तो वापको जरूर मिलता है मेरा कदम अब सामने वाली बिल्डिंग की पहली सीडी पर था जो उस बैंक की तरफ जा रही थी मैं मानो अपने होश में ही ना हो तब यह मन में सोचा रवी तू कुछ गलत तो नहीं कर रहा ना मतलब अभी तो तू से जानता भी नहीं और सिर्फ देखने पर से प्यार नहीं होता और अपनी छोड़ उसकी सोच वो तो तुझे जानती तक नहीं और नहीं कभी देखा है तो कैसे सोचा कि पहले दोस्ती कड़ते हैं और अगर मैं उसे अच्छा लगा तो सपने मन की बाद बोल दूगा अगले पांश मिट में मैं उसकी कस्टमर एक्जकुटिव वाले टेबल के सामने बैठा था हां मैं है अप्यू सर उसने कहा मैंने कहा वो ये कि ये सर उसने कहा मैंने कहा कि मेरा काउंट है इस बैंक में और मैं अपने एट्यम का पासवर्ट भूल गया हूँ ओके सर और पासवर्ट उसने कहा मैंने मुझे एट्यम का पासवर्ट नहीं तुम्हारे दिल का पासवर्ट चाहिए जो सिफ मेरे पास हो मैंने सहमती से सर हिला दिया सर कलापाजी हम आपको नई पिन देतेंगे ठीक है मैंने कहा अंगले कुछपल में बहुत खुश था और ऐसा नहीं कि वो मेरी खुशी से मुश्टक हो बलकि मेरे चहरे पर वो किसी के द्वारा भी पड़ी जा सकती थी मेरा कलीक चिराग जिसे मैं बिना बताया बैंक चला गया था मुझे देखते साथे बोला अबे क्या हुआ इतना बलश क्यों कर रहा है मैंने कहा वो मिल गई चिराग कौन मिल गई मैंने कहा आप दू अबे कौन उसने मुझे जटक कर पोचा मैं अपने सपने से टोटा अपने सामने चिराग को देखते हो बला कि कुछ नहीं चल उपर आफिस चलते हैं बहुस को पीपिटी देनी है मैं अब रोज किसे ना किसी बहाने से बैंक पहुँच जाता कभी ये काम कभी हो काम मेरी इस पीली सूट वाली से दोस्तियों पे थी वुशय समझ गई थी कि मैं उसे सिर्फ मिलने के लिए आता हूँ बैंक का कोई काम बाम कराने नहीं एक दिन बोली कि तुम यहां मताय करो बैंक बाले मेरे बारे में गलस सोचने लगे हैं अब हम नहीं मिलेंगे मैं सुन पढ़ गया हूँ जैसे किसी ने मेरे ने जी से धर्टी केशली हूँ मुशे कहना चाह रहा था कि मैं तुम से बहुत प्यार करता हूँ तुम्हे चाहता हूँ लेकिन बिना कुछ कहें वहां से चलती है वो बल वो लम्हे बिताना बहत मुश्किल होता है खास दौत अब जब आप जिससे चाहते हो और वो आपके सामदे हो लेकिन आप उसे चाहकर भी अपने मन की बात नहीं बता सकते फिर भी मन में बस एक क्यास रहता है कि काश काश वो मेरे दिल की बात समच चाहे मेरे आँखों में अपने लिए प्यार देख लए है वो बोल जो मैं सिर्फ इसले नहीं बोल पा रहा वो बाद जो मेरे मन में आ टक्सी गई है तुम्हें पता है ना कि क्या वज़ा है तुम्हें आज तक ना बता पाने की तुम वो हो जिसे मैं चाहता हूँ और तुम्हें पूपी मिससे मिलना ही नहीं चाहती एक सुवह बाओ जी का फोन आया पूश नहीं लेगी कि बेटा ठीक हो ना वहाँ पे कैसा चल रहा है सब मैंने भी कहा दिया हाँ बाओ जी ठीक हो भाओ जी शायद मेरे मन के अंदर 6-6 परिशानी को समझ गये थे भाओ जी बोले अरे कोई परिशानी तो बताओ नहीं भाओ जी बस यहाँ कोई अच्छा दोस नहीं बनाया ना तो दिल नहीं लगता भाओ जी बोले तुम आशा के यां क्यों नहीं आते और जब से कोलकाता गए हो अपने बुआ के यहां एक बार भी नहीं गए आशा का भी फोन आया था कि रवी तो यहां रहकर भी नहीं आता तुम ऐसा करो इस अरवार को आशा के खर होया तुम्हारा माँ हुम्रूम चिंटू भी है अब वाँ तुम्हें तोड़ अच्छा लेगा जाकर गे अरवार की तरह भावजी ठीक है भावजी के कर बात मान ली ठीक है भावजी चला जाओंगा भावजी की घर भावजी की बॉहा कागर मेरे घर से बीस मिनिट की दूरी पर है जब मैंने बुआ जी के खर पहुंच कर उनके घर की बेल बजाए तो दर्वाजा खौनने के लिए चिंटू ही आया तब इंदर से आवाज आई चिंटू कौन है चिंटू बार अभी भाई आया है नमस्ते भाजी कैसे हुआ मैं भी ठीप तू बता या राइकर भी नहीं आता बस बुआ वो टाइम नहीं मिल पाता ओफिस होता है तो सारा टाम योई निकल जाता है बुआ चल कोई नहीं खाना तियार है चलो दोनों मुहाद दो लो खाने में औरर की पीली दाल देखकर मुझे फिर से या जा गई खाना खाकर मैंने चिटो कहा की चल थोड़ा ठहल लेते हैं वो क्या है न की खाना खाने के बाद थोड़ा सा ठहल लेता हूँ क्योंकि उसने कहा था कि उसे मोटे बेट वाले लड़के नहीं पसंद चिंटो वोला चलो भईया घर के बार निकला है था कि वो मुझे दिख गई दिखा कि सामने वाले दुकांदार से उसके रेट कम करने के लिए उसकी लड़ाई हो रही वो लड़ाई मुझे बहुत कारी लग रही थी मैं जैसे उसे देखते ही डूब गया मैं या ईशा नाम है इसका मैंने का हाँ पता है मेरे यह उफिस सामने वाली बिल्डिंग में काम करती है उसकी वो सबजी वाली से नौक जो खतम होई तो उसने मेरी तरफ देखा देखा कि मुझे ऐसे देख रहा हूँ जैसे कह रहा हूँ कि मुझे से बात कर लो कि मैं उसे ऐसे देख राऊं जैसे कोई करीब बच्चा अपनी आंका वे उस सपने को देखता है जो से बहुत दूर हूते हैं मैं उसके पास पहुंचगा वो बुली कैसे हो रवी मैं बोला ठीक हो वो बोली तुम आये नहीं मैं बोला तुमनी तो कहा था वो बोली अरे डफ़र इसे बैंक में तो खाता बार थोड़ी मैं बोला तो फिर वो बोली फिर मैं बोला मैं तुम से कुछ कहना चाहता हूँ वो बोली तो कह दो मैं बोला पहले वादा करो तुम नाराज नहीं होंगी वो हस पड़ी बोली तुम्हें कुछ कहने की जरूरत नहीं है तुम्हारी आंकों में वो सब दिखता है जो तुम कहना चाहते हो मैं वो हुना जिसे तुम खुछ से भी जादा चाहते हो मैं वो हुना जो तुम्हें आजकल सोने भी नहीं देती मैं वो हुना जिसके लिए तुम बार-बार अपना एटियप का पास्वर्ट बोल जाते हो मैं वो हुना जिससे तुम बेंतिया प्यार करना चाहते हो मैं बोला हाँ वो बोली अरे डपर बोला हूँ वो बोला है I love you वो बोली नगी चट ऐसे ने गोटने पर बैंड होकर बोल इसमें फील आएगी मैं बोला मेरे पास फूल नहीं है वो बोली अरे मेरे इंगलिश वाले फूल हीले गोबी और अगले ही पल मैं गोबी का फूल ये गोटना जमीन पर लगाए उसे कह रहा है कि मुझे ये गोबी तुमारे हाथ से पूरी उम्र खानी है क्या तम मेरे बनाओगी